दोस्तो आचारे चान के की नीतियां संसार की सर्वसेष्ट नीतियों में से एक मान जाते हैं आचारे चान के सेष्ट रते सास्तरी उनी के साथ साथ एक मान राजने ते गिवं कूटने ते किती उनके द्वार बताई गई चानकनिती को सीखने से आप जीबन किसी समस्य आपको आसानी से सुलजा सकते हैं साथ ही साथ चानकनिती का ग्यान आपके लक्ष को पूरा करने में सहाइक से दो सकता है यदि आप चाते हैं किसी भी इस्तरी के दिल में अपने लिए मुबबत प्यदा कर दें वो इस्तरी को अपने प्यार में दीबानी बना दें वो भी हमेसा हमेसा कलिए तो सर्फ दो तुलसी का पत्ता ले करके इस जगा पे प्यांक देजिए एक दन के पीतर में वो इस्तरी आपसे प्यार करना शुरू कर देगी आपके नाम की माला जपना शुरू कर देगी आपके बेना नहीं रह पाएगी प्यार पाने का बहुती सकती साली उपाए तो दोस्तों आईए जानते उपाए के बार में दोस्तों सबसे पहले आपको दो तुलसी के पत्ते लेना है सिर्फ दो पत्ता और वो सिस्त्री का नाम लेना है इसके बाद एक पत्ते पर अपना नाम लेखेंगे और एक पत्ते पर उस वरत है लड़की का नाम लिख दीजिए जिसको अपने प्यार में दीबानी बनाना चाहते है जिसे अपने प्यार में बेचानी करना चाहते है इसके बाद काला दागा लेकर के तुलसी के पत्ते पर साथ बार लपेट देंगे काला दागला पिटने के बाद एक बार को को मार दे और पर साम के समय कैसे भी बैट वे पानी में इसको बाद देना है और अपने प्यार का नाम लेते रहें उसके चरे को मन में बसा लिए जैसे अपने बस में करना चाहते हैं और तुलसी के पत्ते को बात देजिए चमतकार देखिएगा एक दिन के बीदर में भूस्तरी आपसे मिलने को दाएगी आपके प्यार में धीबाने हो जाएगी तो दोस्तों अपने प्यार को पाने के लिए अपनी मुबबद को पाने के लिए एस उपाय को सही नियत हम सची स रद्धा से एक बारबस से करें जिससे आप अपने प्यार को अपनी मुभबात को अबसी बस सकें दोस्तों आज के इस वीडियो में बस अतना है वीडियो आपको कैसा लगा नीच कमेंट बॉक्स में जरूर लेखें अगर आप बगवान स्रीकिशना जी के सचे भकते हैं तो इस कमेंट बॉक्स में जैस स्रीकिशना रादे रादे जरूर लेखें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद